हेलो बच्चों, नमस्कार। स्वागत है आपका अपने परिवार Rojgar with Ankit में। तो कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग अच्छे होंगे, बेहतरीन होंगे, लाजवाब होंगे और एकदम बिंदास होंगे। और दोस्त वेट कर रहे होंगे कि एनालिसिस का आज कैसा रहा है पेपर का रुझान। तीन शिफ्ट हो चुकी हैं, चौदह तारीख की तीन शिफ्ट हो चुकी हैं और आज पंद्रह तारीख की पहली शिफ्ट भी आप लोगों की हो चुकी है। दोस्त अगर मैं मैथ के पेपर की बात करूं तो कोई विशेष पेपर मैथ में मतलब क्वेश्चंस आप लोगों से विशेष कोई नहीं पूछे गए हैं, सारे जनरल क्वेश्चन पूछे गए हैं, नॉर्मल क्वेश्चन पूछे गए हैं। जहां से भी आप लोगों ने पढ़ाई की है बच्चे खुश रहिए और ये सोच के चलिए, टीचर पे भरोसा करके चलिए कि हाँ हम लोगों ने सही जगह पढ़ाई की है और सही ही रेस्पॉन्स आप लोगों का आने वाला है। अगर आप देखोगे तो मैक्सिमम आउटपुट आप लोगों का आएगा, क्वेश्चंस का लेवल ही कुछ ऐसा है। तो एक बार सभी दोस्त जुड़ेंगे, फिर मैं आप लोगों को कंप्लीट एनालिसिस एक बार मैथ का बता देता हूं। चौदह पंद्रह क्वेश्चन मेरे पास, लगभग चौदह क्वेश्चन का ब्यौरा मेरे पास है, कहां कहां से किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे गए हैं। एग्जैक्ट क्वेश्चंस के लिए आप लोगों को शाम को सात सात बजे मिलना होगा। कल मैंने क्लास के एनालिसिस में आप लोगों को क्वेश्चन करा दिए थे, इस वजह से शाम के जो मैंने सात बजे क्वेश्चन कराए थे कुछ क्वेश्चंस मैंने छुटवा दिए थे। तो बच्चों के बहुत सारों के बच्चों के कमेंट है जी आप पूरा कराया कीजिए, तो आज मैंने ये ठान लिया है तो कि दोस्त मैं उनके जैसे ही क्वेश्चंस लेके आ रहा हूँ, एग्जैक्टली वो नहीं, वो तो मैं आपको एनालिसिस के टाइम पे बता दूंगा, बल्कि उनके जैसे क्वेश्चंस प्रैक्टिस के लिए मैं शाम को लेके आ रहा हूँ। तो शाम को जो करेंगे वो 25 क्वेश्चन का एक बेहतरीन सा प्रैक्टिस सेट हम लोग कर रहे होंगे। तो शाम को सात बजे जुड़ना ना भूलें, एक बेहतरीन से पूरे दिन का एनालिसिस, और पूरे दिन का ही एनालिसिस नहीं, चौदह की तीनों शिफ्टों का एनालिसिस, पंद्रह की तीनों शिफ्टों का एनालिसिस, जो बेहतरीन क्वेश्चन का कलेक्शन आप लोगों को लिए ला सकता हूं वो सात बजे मैं लेके आ रहा हूं। अब बात कर लेते हैं दोस्त आज की, क्योंकि सेकंड शिफ्ट इस, मतलब स्टार्ट होने वाली होगी, जाने वाले होंगे बच्चे, एग्जैक्टली मुझे पता नहीं है, लगभग हाँ ग्यारह बजे जो है वो सेकंड शिफ्ट जो है वो शायद स्टार्ट हो जाती है। सेकंड शिफ्ट वाले बच्चे तो शायद गए होंगे, या बारह बजे होगी, शायद बारह बजे होगी, है ना। तो शुरुआत करते हैं हम लोग क्वेश्चन से। तो सबसे पहले अगर मैं बात करता हूं नंबर सिस्टम से, देखो नंबर सिस्टम के बारे में मैं आप लोगों को थोड़ा सा बता देता हूं। कल की पहली शिफ्ट में तीन क्वेश्चन पूछे गए, दूसरी शिफ्ट में दोस्त एक से दो क्वेश्चन पूछे गए और तीसरी शिफ्ट में यहां से क्वेश्चन नहीं पूछा गया है। आज जो है वो क्वेश्चन पूछा गया है एक यहां से, लेकिन एक एवरेज में भी क्वेश्चन पूछा गया है, वो भी नंबर सिस्टम पर ही बेस्ड क्वेश्चन है। वो एक क्वेश्चन क्या पूछा गया है, उसने कहा है 20 से 30 तक जो भी आप लोगों की अभाज्य संख्याएं हैं उनके वर्गों का योग क्या होगा। तो 20 से 30 के बीच में अभाज्य संख्याएं कौन सी है? पहली अभाज्य संख्या 23 है, दूसरी अभाज्य संख्या जो है वो 29 है। इनके वर्गों का योग क्या हो जाएगा भाई? 23 का वर्ग करोगे तो 529 आएगा, 29 का वर्ग करोगे तो 841 आएगा। इनके वर्गों का योग कितना हो जाएगा? तो आप लोग कहेंगे 1370 इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा।
तो 1370 जो है वो इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। जीके के क्वेश्चन अभी थोड़े से टाइम बाद मिलेंगे, ठीक है। हाँ बहुत बढ़िया। अगर मैं बात करूं लेसे मैसे की दोस्त बात करता हूं, लेसे मैसे में दो क्वेश्चन आज पूछे गए हैं, दो क्वेश्चन, एक में तीन वैल्यूज देके तीन से चार वैल्यूज दी हैं, उनका एलसीएम पूछा है। दूसरा भी बिल्कुल ऐसा ही क्वेश्चन है, तीन वैल्यूज आप लोगों को दी हैं, तीन से चार वैल्यूज आप लोगों को दी हैं और आपसे एचसीएफ पूछा है, यानी एक डायरेक्टली एलसीएम पूछा है एक में और एक में डायरेक्टली एचसीएफ आप लोगों से पूछा गया है। बहुत आसान सा क्वेश्चन आप लोग कह सकते हैं। सिंप्लीफिकेशन में कोई क्वेश्चन आप लोगों से नहीं पूछा गया है। रेशो एंड प्रोपोर्शन में तीन से चार रेशो आप लोगों को दिए हुए हैं। जैसे ये कहा है भाई तीन रेशो चार है, एक एक दिया हुआ है पंद्रह रेशो सत्रह दिया हुआ है, एक दिया है उन्नीस रेशो तेईस दिया हुआ है और एक रेशो दिया है इकतीस रेशो सैंतीस दिया है। और आपसे पूछा है इन चारों में सबसे बड़ा या सबसे छोटा कौन सा है, यानी कि आप लोग डायरेक्टली डिवाइड करके देख लेंगे, डायरेक्टली डिवाइड करके देख लेंगे और बता देंगे कि कौन सा छोटा है कौन सा आप लोगों का बड़ा है। तो यहां से केवल एक क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया है, एक क्वेश्चन यहां से, दो क्वेश्चन यहां से, एक क्वेश्चन आपका रेशो से। पार्टनरशिप से मेरे दोस्त कोई क्वेश्चन आप लोगों का नहीं पूछा गया है, ठीक है। और एज से कोई क्वेश्चन आप लोगों का नहीं पूछा गया है। अगर मैं परसेंटेज से बात करता हूं तो परसेंटेज से मेरे दोस्त एक क्वेश्चन पूछा गया है, वो मैं आप लोगों को बता देता हूं। बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है। इस एक व्यक्ति है उसकी आय में 20% की कमी कर दी है, एक व्यक्ति है उसकी आय में 20% की कमी कर दी है, तो इसकी आय में कितनी वृद्धि करें कि आय पहले के बराबर पहुंच जाए। यानी अगर 100 रुपए थी पहले उसकी इनकम 100 रुपए थी, तो मेरे दोस्त 20% की कमी की होगी तो 80 रुपए होगी होगी। अब 80 को कितने रुपए बढ़ाया जाए कि ये वापस से 100 पहुंच जाए, तो 20 बढ़ाया जाना चाहिए। किससे बढ़ाया जाना चाहिए? 80 से बढ़ाया जाना चाहिए, तो 100 से कितना हो जाएगा? तो आप कहेंगे कि अब उसकी इनकम को 25% बढ़ाना होगा यदि हम उसे पुरानी उस पर पहुंचाना चाहते हैं, ठीक है भाई। तो एक क्वेश्चन यहां से आप लोगों का पूछा गया है। प्रॉफिट एंड लॉस से मेरे दोस्त एक क्वेश्चन पूछा गया है, वो कल की तरह ही क्वेश्चन है, जिसने कल एनालिसिस देखा होगा बच्चे वो आसानी से बता देगा उस क्वेश्चन को। क्वेश्चन कुछ ऐसा पूछा गया है कि 300 रुपए किलो के एक किलो अमरूद किसी व्यक्ति ने खरीदे हैं, 300 रुपए के एक किलो अमरूद किसी व्यक्ति ने खरीदे हैं, ये सीपी हो जाएगा, और 25 रुपए के 100 ग्राम के हिसाब से उसने बेच दिए हैं, 25 रुपए के 100 ग्राम के उसने बेच दिए हैं, तो लाभ या हानि प्रतिशत आप लोगों से दोस्त पूछा गया है।
तो अगर एक किलो खरीदे थे तो एक किलो का मतलब है दोस्त हजार ग्राम खरीदे थे, और यहां ये सौ ग्राम का रेट दिया है तो हजार ग्राम का रेट बनाने के लिए दस की गुणा करोगे, यानी कि ढाई सौ रुपए के उसने एक हजार ग्राम बेच दिए होंगे। एक हजार ग्राम खरीदे कितने के थे तो आप कहोगे तीन सौ रुपए के, एक हजार ग्राम बेचे कितने के हैं तो आप कहोगे ढाई सौ रुपए के, तो घाटा कितने का हो गया पचास रुपए का। घाटा होता किस पर है? हमेशा क्रय मूल्य पर, तो सौ पर कितना हो जाएगा? तो आप कहेंगे पचास बटे तीन, यानी कि इसका जो हानि प्रतिशत रहा होगा वो सोलह सही दो बटे तीन परसेंट रहा होगा। ठीक है भाई, अगर मैं बात करता हूं आगे, एक क्वेश्चन मेरे दोस्त डिस्काउंट से पूछा गया है। हमेशा से हमारा एक फेवरेट कॉन्सेप्ट रहा था, जब हम लोग सीपी और एमआरपी की बात करते थे, सीपी और एमआरपी की बात करते थे तो एक व्यक्ति ने कुछ छूट दी है तो 100 माइनस डी परसेंट लिखते थे, और एक व्यक्ति ने कुछ लाभ कमाया है तो 100 प्लस पी परसेंट लिखते थे। यहां पे व्यक्ति का एमआरपी दिया हुआ था, एमआरपी दिया हुआ था और आपसे सीपी पूछा था, सीपी दोस्त पूछा था, यानी एक व्यक्ति 20 परसेंट की छूट देकर भी 15 परसेंट का लाभ कमाता है। यदि उस वस्तु का अंकित मूल्य ये था तो उस वस्तु का क्रय मूल्य क्या रहेगा? मतलब इस वाले कॉन्सेप्ट पर बेस्ड जो है आपसे क्वेश्चन पूछा गया है। आसान क्वेश्चन था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। अगर मैं यहां देखूं टाइम एंड वर्क से एक क्वेश्चन था, ये क्वेश्चन था एमडीएच फॉर्मूले पर बेस्ड था, M1 D1 H1 upon W1 is equal to M2 D2 H2 upon W2। ठीक है, अगर मैं बात करूं पाइप और टंकी से कोई क्वेश्चन नहीं, लेकिन टाइम एंड डिस्टेंस से एक मॉडरेट क्वेश्चन पूछा गया था। कल की एक शिफ्ट में भी रेस का क्वेश्चन जो था वो मॉडरेट लेवल का मैं कह सकता हूं, अगर एकदम से एग्जाम में सामने आएगा तो क्वेश्चन को करने में हमें दिक्कत आएगी। लेकिन एक शिफ्ट में एवरेज स्पीड का पूछ लिया था, वो थोड़ा आसान क्वेश्चन था। लेकिन यहां आज की शिफ्ट में एक सुरंग वाला क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया है। एक्चुअल में वो थोड़ा सा मॉडरेट लेवल का बच्चे बता रहे हैं, पांच छह बच्चों से बात हुई है, एग्जैक्टली मेरे पास क्वेश्चन तो नहीं है, लेकिन शाम को जब प्रैक्टिस सेट कराऊंगा ठीक सात बजे जो है इस क्वेश्चंस के बारे में इसका बिल्कुल डिक्टो क्वेश्चन आप लोगों के सामने लेके आ रहा हूँ। उसमें एक कुत्ता दिया हुआ था, कुत्ता सुरंग के अंदर खड़ा था, वहां जब दो बटे पांच हिस्से पर पहुंचती है तो कुत्ता भाग लेता है, और जब सुरंग खत्म होती है तो वहां दोनों लोग मिल रहे होते हैं। तो इस टाइप का एक क्वेश्चन शाम को लेके आऊंगा दोस्त, है ना। तो शाम को सात बजे बिल्कुल भी जुड़ना मत भूलना, है ना।
समय दूरी का हो गया एक क्वेश्चन। तो आप लोगों के हो चुके हैं दो और एक तीन और एक चार और एक पांच और एक छह और एक सात और एक आठ और एक नौ क्वेश्चन हो चुके हैं। अगर मैं आगे बात करता हूं, ट्रेन से मेरे दोस्त कोई क्वेश्चन नहीं पूछा गया है, रेस से कोई क्वेश्चन नहीं पूछा गया है, नाव धारा से कोई क्वेश्चन नहीं पूछा गया है, एवरेज से एक क्वेश्चन पूछा गया है। वो क्वेश्चन क्या था? क्वेश्चन ये था मेरे दोस्त कि एक से नौ तक प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का औसत क्या होगा। एक से नौ तक प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का औसत क्या होगा। तो टोटल नौ संख्याएं हो जाएंगी, तो सबके वर्गों का योग बटे नौ ही औसत हो जाएगा। क्या आप मुझे बता सकते हैं प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं का योग क्या होता है? प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का योग क्या होता है? तो क्या आप इस फॉर्मूले को लगा देंगे? एन की वैल्यू क्या है? नाइन दी हुई है, नौ और एक दस हो जाएगा, नौ दूनी अट्ठारह और एक उन्नीस हो जाएगा और बटे में छह हो जाएगा। और किससे डिवाइड करना है? नौ से डिवाइड करना है, नौ से नौ कट जाएगा, दो पंजे दस होगा, दो तिया छह होगा, यानी कि पिचानवे बटे तीन हो जाएगा। कितना हो जाएगा मेरे दोस्त? पिचानवे बटे तीन हो जाएगा। ठीक है, तो ये क्वेश्चन भी आप लोगों का इजी था, है ना। अभी मैं बताऊंगा कि इनका लेवल भी आप लोगों को बताऊंगा कैसा था। मिक्सचर से कोई क्वेश्चन नहीं था, सिंपल इंटरेस्ट से एक क्वेश्चन था। वो कौन सा क्वेश्चन था? सिंपल इंटरेस्ट में भी मैंने आप लोगों को कराया होगा, मैंने ही नहीं, मैं तो सबके लिए बोलता हूं, सभी कराते हैं क्योंकि फेवरेट क्वेश्चन होता है, थोड़ा सा पेचीदा क्वेश्चन नहीं कह सकते, मतलब सिंपल क्वेश्चन है। एक क्वेश्चन किया होगा कि अगर कोई व्यक्ति चार परसेंट के हिसाब से तीन साल के लिए पैसा देता है, पांच परसेंट के हिसाब से दो साल के लिए पैसा देता है और पूरे ग्यारह साल बाद वो इतना लाभ कमाता है और सात साल से ज्यादा के लिए इतनी परसेंट पर ब्याज लेता है, तो बताइए उसका मूलधन कितना होगा। सुना होगा ना ये क्वेश्चन। जैसे मान लो पांच परसेंट के हिसाब से तीन साल के लिए उसने पैसा दिया तो पंद्रह परसेंट यहां से ब्याज लिया होगा। छह परसेंट के हिसाब से उसने पांच साल के लिए पैसा दिया तो तीस परसेंट यहां से लिया होगा। आगे वो कहता है कि आठ साल से ऊपर जो ब्याज दर लगती है वो बारह परसेंट लगती है, तो आठ साल से ऊपर बारह परसेंट लगती है मेरे दोस्त ब्याज दर, ये आठ साल हो चुके हैं, टोटल पैसा ग्यारह साल के लिए, तो ये बारह परसेंट की जो दर लगेगी ये तीन वर्ष के लिए लगेगी, क्योंकि आठ वर्ष पहले हो चुके हैं, टोटल पैसा ग्यारह वर्ष के लिए, तो तीन साल के लिए लगेगी, तो यहाँ पे ये छत्तीस हो जाएगा। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो मेरे दोस्त इक्यासी परसेंट जो है वो आपको ब्याज मिल रहा है। तो उसने यहाँ इस इक्यासी परसेंट की कोई वैल्यू आप लोगों को दी थी और मूलधन जस्ट सौ परसेंट की वैल्यू आप लोगों से पूछी थी। ठीक है, तो सिंपल इंटरेस्ट का भी आसान क्वेश्चन था, आसानी से वैल्यू कट रही थी मेरे दोस्त। अब कंपाउंड इंटरेस्ट का किस्त वाला क्वेश्चन एक पूछा गया है, वो किस्त वाला क्वेश्चन मैं बता देता हूं। किस्त वाला क्वेश्चन इन्होंने ये दिया हुआ है मेरे दोस्त कि रेट जो दिया है 20% दिया है, 20%, और समय जो है वो दो साल है, समय जो है वो दो साल है। और आप लोगों से कहा है छियासठ हजार पांच सौ पचास जो है उसका मिश्रधन दिया हुआ है, यानी जितनी राशि लौटाई है। तो 20% की फ्रैक्शन एक बटे पांच होती है, पांच से राशि छह होगी, दूसरी किस्त 25 से 36 होगी, किस्त बराबर है तो छह की गुणा यहां कर दो, छह की गुणा यहां, तीस रुपए और पच्चीस रुपए क्या पचपन रुपए उधार लिए हैं, लौटाए कितने होंगे, बहत्तर रुपए लौटाए होंगे। और उसने कहा है छियासठ सौ छियासठ हजार पांच सौ पचास लौटाता है, तो एक पार्ट की वैल्यू कितनी आ जाएगी मेरे दोस्त, इतनी आ जाएगी। तो उसने प्रत्येक किस्त की वैल्यू पूछी है, छत्तीस पार्ट की वो वैल्यू पूछना चाह रहा है। तो मेरे साथी यहां से आप लोग जस्ट डिवाइड कर देंगे, है ना। अगर ये क्वेश्चन ठीक है, बिल्कुल एग्जैक्ट डाटा के साथ है, तो इसका जवाब ये आ जाएगा। लेकिन बस एक बात समझ लेना, मुझे जो पता चला है वो इतना पता चला है कि सीआई से जो है एक किस्त वाला क्वेश्चन पूछा गया है और वो कुछ इस टाइप का क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। अगर मैं आगे बात करता हूं मेरे साथी, यहां लिख लेना किस्त का, मेंसुरेशन टू डी से कोई क्वेश्चन नहीं पूछा गया है, मेंसुरेशन थ्री डी से दो क्वेश्चन पूछे गए हैं और दोनों ही क्वेश्चन गोले से पूछे गए हैं। एक में तो दिया हुआ है, गोले की बात करूं तो एक में दिया हुआ है कर्व्ड सरफेस एरिया यानी वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल पच्चीस सौ दिया हुआ है। गोले का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल या संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल दोनों समान होते हैं, क्या ये इसकी वैल्यू पच्चीस सौ दी है? तो आपसे व्यास पूछा है, व्यास क्या हो जाएगा, व्यास क्या हो जाएगा मेरे दोस्त। एक आप लोगों से पूछा है एक गोले को पिघलाकर जो है वो आठ छोटे गोले बनाए जाते हैं, तो बड़े गोले का जो आयतन होगा, बड़े गोले का जो आयतन होगा वो आठ छोटे गोलों के आयतन के बराबर होगा, क्योंकि जब भी एक चीज को पिघला के दूसरी चीज बनाई जाती है तो दोनों के आयतन जो है वो बराबर होते हैं। तो जब इस बड़े गोले को पिघला के आठ छोटे गोले बनाए गए हैं तो मेरे दोस्त आठ छोटे गोलों का आयतन बड़े गोले के आयतन के बराबर होगा। इसमें बड़े गोले की त्रिज्या आप लोगों को दी हुई थी और छोटे गोले की त्रिज्या आप लोगों से पूछी है। पच्चीस सौ पाई दिया था, एक बच्चे ने बता दिया जी ये पच्चीस सौ पाई दिया था, पाई दिया था तो पाई को हटाओ, पाई से चार से काटो, चार छिंग चौबीस, चार दूनी आठ, चार पंजे बीस, तो आर जो आएगा वो पच्चीस आएगा और त्रिज्या पच्चीस है तो व्यास क्या हो जाएगा, दुगना हो जाएगा, पचास हो जाएगा, है ना। चलिए बहुत शानदार, तो इस क्वेश्चन को कर लोगे। ये वाली आर जो थी ये आपको गिवन थी, ये आपको दी हुई थी, ये वाली आर जो थी वो आपसे पूछी गई थी। एग्जैक्ट क्वेश्चन के लिए मिलिए शाम को चार बजे, सात बजे मिलिएगा दोस्त, बेहतरीन तरीके से कर रहे होंगे। ओवरऑल कंक्लूजन बता दूं मैथ का, ओवरऑल कंक्लूजन कैसा रहा है पेपर, फ़र्स्ट शिफ्ट का, फ़र्स्ट शिफ्ट का आज का पेपर कैसा रहा है, पंद्रह तारीख का, पंद्रह नवंबर का आज का एग्जाम कैसा रहा है। तो मैथ के टोटल आए हैं दोस्त कितने क्वेश्चन, पंद्रह क्वेश्चन।
15 क्वेश्चन में एक क्वेश्चन टाइम एंड डिस्टेंस से ऐसा था कि मतलब बहुत सारे बच्चों से नहीं हो पाएगा। क्वेश्चन इजी हो सकता है लेकिन एकदम से ऐसा सामने आएगा तो हम कह सकते हैं मॉडरेट लेवल का क्वेश्चन था, मॉडरेट लेवल का क्वेश्चन था। बाकी चौदह क्वेश्चन जो थे, चौदह क्वेश्चन जो थे वो इजी टू मॉडरेट थे। मॉडरेट भी इस वजह से क्योंकि एक दो क्वेश्चन में काटने पीटने में थोड़ी सी समस्या हो सकती है, कैलकुलेशन की वजह से एक दो हो सकती है। वरना मैं कहूं कि एक सीरियस एस्पायरेंट के लिए स्कोर क्या रहना चाहिए, अगर वो सीरियस है आपकी दिल्ली पुलिस को लेकर तो उसका एबव तेरह रहना चाहिए, तेरह, चौदह, पंद्रह, अगर इन तीनों में से उसका कुछ स्कोर है तो वो वास्तव में दिल्ली पुलिस की दौड़ में अच्छे से शामिल है। ठीक है, अब जो है आगे का कंटिन्यू करेंगे आपके राहुल शर्मा सर रीजनिंग का।
नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। तो आज की पहली शिफ्ट 15 तारीख की किस प्रकार से रही, रीजनिंग कैसी आई है, क्या बदलाव देखने को मिला है रीजनिंग में, वो सब आपको बताने जा रहा हूं। तो सभी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। रीजनिंग वर्बल और नॉन वर्बल बिल्कुल पैटर्न वही है जैसा कल रहा था। जो क्वेश्चनों की संख्या थी लगभग लगभग मैं कहूँगा 15 से 16 क्वेश्चन यहाँ पूछे गए हैं और 9 से 10 क्वेश्चन यहाँ पूछे गए हैं, है ना। 9 से 10 8 भी हो सकते हैं क्योंकि बच्चों ने अंदाज़ा ही बताया है कि सर 8-9 क्वेश्चन थे, या किसी ने बोला कि सर 9-10 क्वेश्चन थे। मैं बताऊंगा कौन कौन से क्वेश्चन, बदलाव क्या देखने को मिला है वो भी मैं साथ ही साथ आपको बताऊंगा। कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन पूछा गया है बहुत ही आसान लॉजिक के साथ, और लॉजिक क्या रहा था, लॉजिक रहा था इस तरीके से, मान लो जैसे कि राम का कोड आपको दिया हुआ है रियल नंबर पर 18, 1 और 13, आपसे मोहन का पूछ लिया जाए, आपसे मोहन का पूछ लिया जाए, इस तरीके का क्वेश्चन आपसे बहुत आसान, बिल्कुल इजी वाला। तो ये मुझे लगता है कि हर एक स्टूडेंट ने इसको परफेक्टली किया होगा, हर एक स्टूडेंट ने, किसी का भी ये गलत नहीं हुआ होगा। एनालॉजी की बात करूं तो यहां तीन क्वेश्चन पूछे गए हैं, और तीन क्वेश्चन किस तरीके से हैं। एक तो आपसे ईरान की राजधानी पूछ ली भैया, ईरान की राजधानी पूछ ली है, तो मैंने बताया था कैपिटल को अच्छे से याद कर लेना भाई, पूछा जाएगा। और दो क्वेश्चन थे इसमें, एक तो ये वाला क्वेश्चन था और दो थे इसमें नंबर वाले क्वेश्चन, दो थे इसमें नंबर वाले क्वेश्चन जिसमें आपका रेशियो बनाकर दे देता है इस तरीके का, 12 का रिलेशन दिया जाए यहाँ 36 के साथ और 15 का रिलेशन किसके साथ होगा, इस तरीके के क्वेश्चन। तो एक, हाँ बिल्कुल तेहरान, बिल्कुल ठीक है। ईरान की राजधानी शायद नॉर्वे की ओस्लो दी गई थी और ईरान की आपसे पूछी गई थी, इस तरीके का क्वेश्चन पूछा गया है। उसके बाद मैं बात करता हूँ सिमिलर सेट। सिमिलर सेट का एक क्वेश्चन बच्चे इसमें थोड़ा सा डाउट में है कि सर ये मतलब बच्चे थोड़ा सा उसको एनालॉजी में भी समझ जाते हैं कि जी एनालॉजी का है, तो अगर थोड़ा बहुत कठिन भी हो सकता है तो फिर वो उनके माइंड से उतर गया होगा अगर क्वेश्चन में लॉजिक नहीं लगा होगा। तो इसको थोड़ा सा मैं एम लिख कर चल रहा हूँ, मॉडरेट हो सकता है थोड़ा बहुत, ठीक है ना। अगर आपके एग्जाम में आए और आपसे ना बन पाए इसका लॉजिक तो इस पर ज़्यादा टाइम वेस्ट मत करना, इसको स्किप कर देना। बाकी सीरीज बहुत आसान पूछी जा रही है। सीरीज में जो डिफरेंस पर पूछा गया था, अंतर पर, संख्या देकर अंतर, जैसे कि मान लो आपसे डिफरेंस बन रहा था कुछ अट्ठारह छत्तीस, छत्तीस दूनी बहत्तर, बहत्तर दूनी एक सौ चवालीस और दो सौ अट्ठासी उसमें जुड़वा रहा था आगे की तरफ, है ना। अब इस पर सीरीज ऐसे हो सकती है, जैसे मान लो मैं लिख दूं तीन कॉमा इक्कीस लिख दूं, इक्कीस के बाद मैं उसमें छत्तीस जोड़ूंगा तो ये सत्तावन हो जाएगा, है ना। इस तरीके से आपसे अगला नंबर पूछ लिया जाए तो डिफरेंस जो था वो आपका अट्ठारह छत्तीस बहत्तर दुगने का डिफरेंस था। डिफरेंस भी कैसा चल रहा था, दुगने का। तो एक क्वेश्चन यहाँ आपसे पूछा गया है, सॉरी दो क्वेश्चन थे, एक दूसरी सीरीज का बच्चे नहीं बता पाएंगे दूसरी सीरीज कैसी है, तो हो सकता है वो थोड़ा सा ऐसा भी हो सकता है कि परेशान करने वाला हो। मैं एक क्वेश्चन को कहूँगा तो सीरीज बिल्कुल आसान थी ये। उसके बाद अल्फाबेट सीरीज ये बिल्कुल आसान पूछी जाती है, बिल्कुल आसान है। डाइस के इस शिफ्ट में दो क्वेश्चन पूछे गए थे और दोनों में एक तो पूछा गया था जिसमें ए बी सी ऐसे लिख दिया जाता है, ए बी सी वाला, और एक नंबर वाला पूछा गया था जिसमें नंबर लिख दिए जाते हैं दो तीन पाँच वाला, इस तरीके से। और आपसे पूछ लिया जाएगा कि ए का अपोजिट बताओ या बी का, इधर थ्री का अपोजिट बताओ। हाँ रीजनिंग बिल्कुल शालिनी बेटा बिल्कुल ठीक आ रही है, कोई दिक्कत नहीं है रीजनिंग में, कोई समस्या नहीं है, आप बड़ी आसानी से उनको करके आ पाओगे। अब बात आती है वेन डायग्राम और स्लॉग्स की। ये तो फिक्स है कि एक क्वेश्चन स्लॉग्स का है। अब यहाँ वेन डायग्राम में बच्चे बता रहे हैं कि कुछ ऐसा क्वेश्चन आया था कि सर कुछ कुत्ते बिल्ली हैं और कुछ बिल्ली भेड़िए हैं, तो मतलब उनका डायग्राम बनवा रहा था तो उसको स्लॉग्स में रख रहे हैं, तो वो वेन डायग्राम का, क्योंकि डायग्राम बनवा रहा था तो मैं इसको वेन डायग्राम में ही रखूंगा, ठीक है। और उसके बाद मैथमेटिकल ऑपरेशन की मैं बात करूं तो ये तो फिक्स है, दो क्वेश्चन रखी रही है एसएससी हर शिफ्ट में दो क्वेश्चन प्रीवियस, जैसे कि प्रीवियस पैटर्न यानी कि कल जो एग्जाम रहा था उसी पर आधारित है। एक तो भाग और गुणा को चेंज करने वाला था, भाग और गुणा को चेंज करने पर कौन सी इक्वेशन सही होगी, और एक इस प्रकार से था ए का अर्थ प्लस है बी का अर्थ माइनस है, तो इक्वेशन को सॉल्व करना था। दो क्वेश्चन, कैलकुलेशन भी आसान नहीं थी, इजी वाली कैलकुलेशन थी, तो यहां तक किसी को कोई दिक्कत नहीं रही होगी। मैं अगर दिक्कत की बात करूं तो मॉडरेट क्वेश्चन अगर हो सकता था तो वो सिमिलर सेट का हो सकता था थोड़ा बहुत, अगर किसी से लॉजिक ना बना, या बहुत से बच्चे इसको बहुत कम पढ़ते हैं, वो इस चीज़ से बचते हैं कि हमसे ये क्वेश्चन हो पाएगा या नहीं हो पाएगा, तो इसलिए वो करते नहीं है। तो लॉजिक आसान भी हो सकता है, लेकिन हो सकता है कि ना बना हो बच्चों से। तो ये अभी तक एक क्वेश्चन की मैं बात करूंगा जो थोड़ा सा ऊपर रहा है। तो सीटिंग अरेंजमेंट बिल्कुल कोई चेंज नहीं है, नो चेंज। सिक्स पर्सन वाला ही आपसे पूछा गया है, सिक्स पर्सन वाला इस तरीके से जो बैठते हैं छह लोग सेंटर की तरफ फेस करके। अभी तक चार शिफ्ट हुई हैं और चारों शिफ्टों में ये छह व्यक्ति वाला ही क्वेश्चन देखने को मिला है हर एक शिफ्ट में, हर एक शिफ्ट में। ब्लड रिलेशन की बात करूं तो ब्लड रिलेशन से कोई क्वेश्चन नहीं आया, डायरेक्शन की बात करूं कोई क्वेश्चन नहीं आया, रैंकिंग ऑर्डर जीरो है, क्लॉक कैलेंडर जीरो, डिक्शनरी और ये आपका जीरो क्लासिफिकेशन, कोई क्वेश्चन नहीं है। वर्बल में यही आपका पैटर्न रहा है वर्बल रीजनिंग में। नॉन वर्बल की अगर मैं बात करूं, वही मैंने आपको बताया कि नौ से दस क्वेश्चन यहां देखने को मिले। यहां एक बदलाव देखने को मिला है नॉन वर्बल में, क्योंकि कल की तीनों शिफ्टों में मैं अगर बात करूं फिगर काउंटिंग में आपसे पूछा गया था ट्राइएंगल, फिगर काउंटिंग में आपसे पूछा गया था ट्राइएंगल, लेकिन यहां अब की बार बेटा पूछा गया है आपका स्क्वायर, स्क्वायर गिनना यानी कि वर्ग गिनना, वर्ग गिनना आपसे पूछा गया है। एक क्वेश्चन है वो भी स्क्वायर है ना, वर्ग आपको काउंट करके बताने थे, ठीक है। चलो उसके बाद मैं बात करता हूं फिगर सीरीज के दो क्वेश्चन थे, जिस तरीके से मैंने आपको प्रैक्टिस सेट में मोस्ट इंपोर्टेंट करके बताया था कि ये फिगर सीरीज के आपके एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे, वही क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं यहाँ पर फिगर सीरीज वाले, ठीक है, जिनमें अल्फाबेट बहुत सारे लिखे होते हैं। फिगर कंप्लीशन की बात करूं तो दो से तीन क्वेश्चन यहां भी थे, आकृति पूर्ण करने वाले, आकृति पूरी करने वाले। हिडन फिगर का एक क्वेश्चन बताया गया है और पेपर फोल्डिंग का एक क्वेश्चन है आपका। मिरर इमेज के दो क्वेश्चन थे, एक आपका लेटर वाला था, लेटर वाला, और एक आपका क्वेश्चन था भैया फिगर वाला, फिगर का दर्पण प्रतिबिंब बताओ, दो क्वेश्चन। फिगर एनालॉजी से कोई क्वेश्चन नहीं था, इससे कोई क्वेश्चन नहीं था, क्लासिफिकेशन से तो लगभग लगभग दो दो चार दो छः दो आठ एक नौ, नौ क्वेश्चन मैं मानकर चलूं कि नौ से दस यहाँ पर पूछे गए हैं। तो ओवरऑल अगर मैं बात करूं आज की, मैं अगर आपको बताऊं कि रीजनिंग में आप आज कितना स्कोर कर सकते थे तो चौबीस, मैं कहूंगा चौबीस स्कोर स्टूडेंट कर पाएगा, चौबीस स्कोर, ठीक है। जिन्होंने तेईस किया है वो भी परफेक्ट है, कोई दिक्कत नहीं, तेईस चौबीस आराम से बिल्कुल। पच्चीस में से पच्चीस वाले भी हैं, ऐसा नहीं है कि पच्चीस में से पच्चीस नहीं होंगे, लेकिन जो टाइम को मैनेजमेंट करके चला गया वो पच्चीस में से पच्चीस भी कर लेगा। अगर आपके पास कोई आपको टाइम टेकिंग क्वेश्चन लगे, जैसे कि फिगर सीरीज हो सकता है थोड़ा बहुत टाइम टेकिंग, तो उसको आप स्किप कर देना, लास्ट में टाइम बचे तब कर लेना, ठीक है। तो आगे जारी रखेंगे, शिवम सर आपको कंप्यूटर के बारे में बताएंगे, कंप्यूटर से किस तरीके के क्वेश्चन आए हैं।
जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है बहुत अच्छे होंगे और जिनका भी पेपर आज हो चुका है वो भी बहुत ज़्यादा शानदार होंगे और जिनका आगे होने वाला है वो भी बहुत ज़्यादा खुश हो जाएं, क्योंकि पेपर पूरा का पूरा हमारे पढ़ाए हुए में से ही आ रहा है। जितनी मेहनत आप सभी ने की है उससे बाहर कुछ भी नहीं जा रहा। तो वेरी गुड मॉर्निंग सभी दोस्त, एक बार जल्दी से जुड़ेंगे, फिर आगे देखते हैं कि आज भैया क्या कल की क्लास से कि कल आपके अच्छे अच्छे आपके सारे क्वेश्चंस आ गए, तो क्या कल से आज में कुछ अंतर आया है? अब हमें किसी और चीज़ पर भी फोकस करना है या उन मैराथन से ही हो जाएगा? तो बिल्कुल उन्हीं मैराथन्स में से आपका हो जाएगा। अगर मैं आपसे वेटेज की बात करूं तो एम एस वर्ड।
MS Word, MS Excel, ये इन दोनों के पीछे तीन सौ पैंसठ लिखा हुआ आएगा, ठीक है। और मैंने मैराथन्स में आपको बताया हुआ है कि तीन सौ पैंसठ से कोई फर्क नहीं पड़ता। एक दो जगह जहां पर एक्सटेंशन नेम या फिर किसी फॉन्ट वगैरह में जहां पर चेंजेस है वो मैंने सभी मैराथन में कराए हैं, तो आप इस चीज़ से ना डरें कि तीन सौ पैंसठ क्या है। ये मैंने पहले ही दिन डेमो वाली क्लासेस में सब जगह कह दिया था कि तीन सौ पैंसठ ही पूछेगा और कुछ नहीं पूछेगा, तो इससे नहीं घबराना पहले, ठीक है। इसके बाद अगर मैं बात करूं, बस चार ही टॉपिक से एग्जामिनर क्वेश्चन पूछ रहा है, इनके अलावा कोई भी टॉपिक उसने नहीं उठाया है, ठीक है। आज चौथी शिफ्ट में भी, यानी कि तीन कल हुई, आज एक। अगर मैं बात करूं आज की जो फर्स्ट शिफ्ट रही, इसमें एमएस वर्ड का जो वेटेज है वो ज़्यादा रहा है ना, वो आपका ज़्यादा रहा। चार से पांच क्वेश्चन आपके आज एमएस वर्ड से रहे हैं और आपके दो से तीन क्वेश्चन आपके आज रहे हैं किससे, एमएस एक्सेल से, या मैं कह सकता हूं कि तीन से चार क्वेश्चन आपके किससे रहे हैं, एमएस एक्सेल से। होता क्या है कि काफ़ी चीज़ें मैंने आप सभी को बताया हुआ है कि वर्ड और एक्सेल में काफ़ी चीज़ें सिमिलर हैं, तो बच्चे इस चीज़ से कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये एक्सेल का है या ये वर्ड का है। लेकिन ये दोनों ये दोनों जो आपके टॉपिक हैं, ये दोनों टॉपिक मिला करके आपके सात से आठ सवाल इन्हीं से आएंगे, इनसे बाहर कहीं नहीं जाने वाले, ठीक है। तो अगर आप एक अच्छा स्कोर करना चाहते हैं तो ये तो आपके गारंटेड आने वाले हैं। उससे भी अच्छी बात यह है कि एक क्लास, एक मतलब छोटा सा टॉपिक और एक नंबर हमारा पक्का, तो ईमेल से एक सवाल लगातार हर उसमें आ रहा है। क्या ईमेल से लगातार एक सवाल हर शिफ्ट में आ रहा है आपका, और इंटरनेट से भी एक सवाल आपका हर शिफ्ट में देखने के लिए हमें मिल रहा है, ठीक है। अब अगर मैं बात करूं कौन कौन से सवाल आए थे, आप लोग जिनका पेपर हुआ है यस नो करते चले जाएंगे और बताएंगे कि क्या ये सवाल आए थे या नहीं, ठीक है जी। तो एक आपसे पूछी गई थी जी हाइपरलिंक की शॉर्टकट की, सभी को पता है हाइपरलिंक की शॉर्टकट की में कोई भी समस्या नहीं थी, है ना। क्या हो गया हाइपरलिंक की शॉर्टकट की बताएंगे क्या थी जी, तो कंट्रोल प्लस के आसान है, ये आई थी या नहीं आई थी जो बिल्कुल आई थी, ठीक है, कंट्रोल प्लस के। इसके बाद अगर मैं बात करूं आपसे, एक सवाल था आपका ईमेल से रिलेटेड, किससे, जो हमारा ईमेल होता है, तो ईमेल में मैंने ईमेल में मैंने आपको बताया था, ईमेल में मैंने आपको बताया था कि जो सीसी और बीसीसी, कार्बन कॉपी और ब्लाइंड कार्बन कॉपी, तो इनसे रिलेटेड आपका क्वेश्चन पूछा था सीसी से रिलेटेड। सीसी का मतलब क्या होता है, सीसी का मतलब होता है जी कार्बन कॉपी, और इसके द्वारा जब भी हम किसी को मेल भेजते हैं तो जिन भी लोगों के पास मेल एक ही बार में जा रहा है उन सभी को यह पता लग जाएगा कि ये मेल किस किस के पास गया है, है ना। फुल फॉर्म नहीं पूछी थी, ये काम किस प्रकार से करती है ये पूछा था आपसे। तो CC BCC blind carbon copy में क्या है कि ये मेल किस किस के पास भेजा गया है, ये बात गुप्त रहती है। तो इस तरीके से सवाल पूछा गया था, आसान है, आपने कर लिया होगा, ठीक है, बहुत ही अच्छे से। इसके बाद में ये सवाल ना जाने कितनियों बार आपको प्रैक्टिस सेट्स में, गागर में सागर में भी, है ना, मैराथन्स में सब जगह करवाया कि ओरिएंटेशन एमएस एक्सेल में या फिर एमएस वर्ड में जो ओरिएंटेशन है वो कितने प्रकार की होती है। आप कहेंगे भैया दो प्रकार की, एक होती है पोर्ट्रेट और एक होती है लैंडस्केप, ठीक है। स्टेटमेंट वाइज आपसे सवाल पूछा गया था, क्या क्वेश्चन था ऐसे होगा कि बताओ कि पोर्ट्रेट की जो लंबाई है ये लैंडस्केप की चौड़ाई से ज्यादा है, लैंडस्केप की चौड़ाई पोर्ट्रेट की चौड़ाई से कम है। इस तरीके से स्टेटमेंट दिए होंगे, परफेक्ट मैं नहीं बता रहा हूं, लेकिन स्टेटमेंट वाइज आपका सवाल था और आपने बड़ी ही आसानी से इसे कर पाए होंगे, क्योंकि अलग अलग तरीके के सवाल ये मैंने आपको करवाए हुए हैं। ये इसकी ओरिएंटेशन होती है, आप समझ सकते हो इसकी लंबाई ज़्यादा है, इसकी क्या है, इसकी ऊंचाई ज़्यादा है, इसकी ऊंचाई कम है, इसकी चौड़ाई ज़्यादा है, इसकी ऊंचाई कम है, इसकी चौड़ाई कम है, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें अगले कुछ सवाल की अपने, तो वो आपसे पूछा गया था कि बताएं, अब ये कंफर्म नहीं हो रहा है कि सेल को एडिट करने के लिए था या फॉर्मूला को एडिट करने के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं, तो ये सवाल आपसे पूछा गया था फॉर्मूला एडिट से लेकर के। और एमएस एक्सेल में एडिट से रिलेटेड क्वेश्चन एक कल की क्लास में भी पूछा गया था। तो तीन तरीके किसी भी सेल को, किसी भी फॉर्मूले को एडिट करने के लिए बताए जाते हैं। अगर फॉर्मूले की बात आएगी, आप तीन तरीके बताए जाते हैं, एक तो F2 button, या फिर आप फॉर्मूला बार में जाकर के कर सकते हो, या फिर आप डबल क्लिक करके। टोटल तीन तरीके आपको बताए गए थे जिससे आप किसी भी सेल को, किसी भी फॉर्मूला को एडिट कर सकते हो। ये आपका एक सवाल था। इसके बाद अगर मैं आपसे बात करूं तो आपसे पूछा था कि लेफ्ट, किसी भी टेक्स्ट को लेफ्ट अलाइन करने के लिए हम, लेफ्ट अलाइन करने के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं, तो लेफ्ट अलाइनमेंट का प्रयोग करते हैं। अब ये नहीं पता कि लेफ्ट अलाइनमेंट ऑप्शन में था या फिर कोई, जैसे मैंने आपको साइन बताए थे, कोई बच्चा कह रहा था कि सर साइन से भी क्वेश्चन पूछा था कि ये लोगो किस प्रकार के अलाइनमेंट का है, तो आपको बताइए लेफ्ट अलाइनमेंट का है। अगर कुछ इस प्रकार का लोगो आ जाता तो ये किस प्रकार का है, ये आपका सेंटर अलाइनमेंट का है, है ना। अगर इस तरीके से आपका कोई सवाल आ जाता तो ये आपका राइट अलाइनमेंट का है। तो यहां से आपका एक क्वेश्चन पूछा गया। इसके बाद इसके बाद जब आपको अलाइनमेंट करवाया था तो आपको एक फोटो दिखाई थी कि इस प्रकार से सवाल अभी तक नहीं पूछे गए हैं लेकिन अब पूछा जाएगा। तो वही सवाल आपसे पूछा, वही सवाल आपसे पूछा कि ये आपका एमएस वर्ड आपको खोल के दे दिया और इसमें क्या है कि इसमें कुछ टेक्स्ट, कोई एक पैराग्राफ इसमें लिख करके दे दिया ऐसा, और आपसे पूछा कि बताओ इस पैराग्राफ में, इस पैराग्राफ में, इस चित्र में आपका कौन से अलाइनमेंट का प्रयोग हुआ है, है ना, इस चित्र में कौन से अलाइनमेंट का प्रयोग हुआ है, तो इन्हें भी याद रखिए, है ना, इस तरीके की, ठीक है। चलो इसके बाद एक सवाल यहां से हर शिफ्ट में आ रहा है, कल भी तीनों शिफ्ट में आया था कि कौन सा ग्रुप, कौन सी कमांड किस ग्रुप के किस टैब में, किस टैब के किस ग्रुप में मिलती है, है ना। तो बुलेट्स एंड नंबरिंग कौन सा है जी, बुलेट्स एंड नंबरिंग की जो आपका ऑप्शन है ये हमें किस टैब में मिलता है, तो आप सभी को पता है जी कि ये होम टैब के, होम टैब के पैराग्राफ ग्रुप में मिलता है। कहां पर? होम टैब के पैराग्राफ ग्रुप में ये हमें मिलता है, ठीक है। इसके बाद हम अगला देखेंगे तो ये आपसे पूछा था कि एमएस एक्सेल में, एमएस एक्सेल में किसी डेटा को, किसी डेटा को असेंडिंग या फिर डिसेंडिंग ऑर्डर में लगाने के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं, तो वहां पर हम करते हैं सॉर्ट का प्रयोग। किसका? सॉर्ट का प्रयोग करते हैं हम। और ये ऑप्शन हमें कहाँ मिलता है, तो होम मेन्यू के, होम मेन्यू के लास्ट में जो आपका एडिटिंग ग्रुप होता है वहां पर मिलता है, ठीक है। इसके बाद आपसे अलाइनमेंट के टोटल दो क्वेश्चन थे। कितने? अलाइनमेंट के टोटल दो क्वेश्चन थे आपके, है ना। इसके बाद आप देखेंगे एक क्वेश्चन आपसे था कि इंटरनेट, प्राइवेट इंटरनेट जो आपका होता है, इसके लिए कोई भी व्यापारी किस प्रकार के इंटरनेट का प्रयोग करता है, मतलब पूरी लैंग्वेज मुझे नहीं पता, लेकिन हाँ इस प्रकार से आपका सवाल था। और आपको पता है कि आपका वीपीएन एक आपका क्या है, प्राइवेट नेटवर्क है, या फिर इंट्रानेट एक्स्ट्रानेट मैंने आपको मैराथन में करवाए हुए हैं, जो अदर टॉपिक्स की मैराथन है उसमें इंट्रानेट एक्स्ट्रानेट क्या होती है, इंटरनेट क्या होता है, तो वहां से रिलेटेड आपका एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। कितने क्वेश्चन हो गए देख लेंगे जी, एक दो तीन चार पांच क्वेश्चन, छह सात आठ नौ, है ना। और एक क्वेश्चन इसमें डाउट है, ये कंफर्म नहीं है, बट दो तीन बच्चों ने इसे बताया है कि हाँ ये सवाल भी सर पूछा गया कि जब हम एम एस एक्सेल की किसी सेल में कुछ अल्फाबेट लिखते हैं, मान लो एबीसी, तो वो बाय डिफॉल्ट किधर की तरफ लिखा जाएगा, तो वो हमारा लेफ्ट लिखा जाता है। अगर वन टू थ्री होता किसी सेल में तो वो कहाँ लिखा जाता, वो आपका राइट लिखा जाता, राइट अलाइनमेंट में, ठीक है। तो इस सवाल को लेकर के हम कंफर्म नहीं है, बट बाकी के जो नौ सवाल है ये क्या है, ये आपके पूछे गए हैं यहाँ से। और पेपर बिल्कुल आसान आ रहा है इस चीज से। आसान हम ये नहीं कह सकते कि आसान आ रहा है, क्योंकि जिसने नहीं पढ़ा वो तो नहीं कर पाएगा, लेकिन जिसने मेहनत की है, जिसने सच में मेहनत की है, जिसने सच में आपका अच्छे से पढ़ाई करी है, वो कंप्यूटर में बिल्कुल भी परेशान नहीं होगा। अगर मैं बात करूं आज के स्कोर की कि आप इसमें सेफ स्कोर कितना कर सकते हैं, तो कम से कम आपको आठ तो करने ही करने हैं, है ना। अगर आप आठ से कम कर रहे हैं, सात से कम कर रहे हैं, तो फिर आप काफी सारे बच्चों से पीछे रह जाएंगे। आठ कम से कम है और नौ दस भी आपके क्या है यहाँ पर बच्चे करने वाले हैं, लेकिन आठ तो आपको करने ही करने थे, ठीक है जी। तो ये थी आपका आज का इस शिफ्ट का एनालिसिस। अब अजीत सर यहाँ पे कमान संभालेंगे।
सभी प्यारे बच्चों को नमस्कार। कैसे हैं आप सब लोग? तो पेपर आप लोगों का ज़बरदस्त शानदार चल रहा है। मैं बात कर लेता हूं आप लोगों से आज जीएस की, और जीएस में मैं आप लोगों को सब्जेक्ट वाइज बताने वाला हूं किस सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। तो बहुत बढ़िया पेपर आ रहा है, ये नहीं कहेंगे कि बहुत ज़्यादा टफ या बहुत ज़्यादा ईजी, मतलब बहुत अच्छा पेपर आ रहा है, करने लायक पेपर आ रहा है। मैं यहाँ पर पहले आपको बता देता हूँ किस सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। अगर पॉलिटी की बात करें, हिस्ट्री की बात करें, स्टैटिक की बात करें, स्टैटिक की बात कर लेते हैं, जियोग्राफी की बात कर लेते हैं, साइंस की बात कर लेते हैं, यहाँ पर साइंस की बात कर लेते हैं, और भैया करंट अफेयर की बात कर लेते हैं, इको की बात कर लेते हैं। तो यहाँ अगर मैं बात करूँ, जैसे पॉलिटी की मैं बात कर रहा हूँ, पॉलिटी बहुत ज़बरदस्त पूछा जा रहा है, यकीन मानिए सारे क्वेश्चंस आप लोग कर रहे होंगे। अब यहाँ पर अगर बहुत जिन बच्चों ने पढ़ा होगा वो करके आ रहा होगा, इसमें कोई डाउट वाली बात नहीं है। बारह से तेरह क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं पॉलिटी से। हिस्ट्री की अगर मैं बात करूं तो हिस्ट्री से यहाँ पर सात से आठ क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं हिस्ट्री से, सात से आठ क्वेश्चंस हिस्ट्री से। स्टैटिक की अगर बात करें तो आज रेशियो चौदह से पंद्रह के आसपास है कि चौदह से पंद्रह क्वेश्चन आपके स्टैटिक से हैं। और अगर बात करें सर ज्योग्राफी से तो एक क्वेश्चन लगभग ज्योग्राफी से आया है।
और अगर मैं बात करूं साइंस से तो तीन से चार क्वेश्चन साइंस से हैं, ठीक है। करंट अफेयर की बात करें, करंट अफेयर की मैं बात करूं तो तीन से चार क्वेश्चंस करंट अफेयर से हैं। इको की अगर मैं बात करूं तो दो से दो से तीन क्वेश्चन आपके इको के हैं। तो यहाँ पर ये तो आपका एक हो जाएगा कि भाई किस सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चंस आ रहे हैं। अब क्वेश्चंस क्या पूछे जा रहे हैं उसके आधार पर मैं आप लोगों को बता देता हूं। मैं पॉलिटी से स्टार्ट कर रहा हूं कि पॉलिटी से कितने क्वेश्चंस यहाँ पर आए हैं। तो मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ भैया पॉलिटी में अगर एक आर्टिकल है, यहाँ पर एक आर्टिकल पूछा गया है कि मौलिक कर्तव्य किस अनुच्छेद में है, ऐसा एक क्वेश्चन था। क्या आप लोग बताते रहना, मौलिक कर्तव्य, मौलिक कर्तव्य से संबंधित एक क्वेश्चन पूछा है और आप यहाँ पर अनुच्छेद इक्यावन ए जानते ही होंगे। दूसरा क्वेश्चन आपका पूछा है अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस टी से, अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस टी ये क्वेश्चन है जो कि नगर पालिकाओं में, किसमें, नगर पालिकाओं में, नगर पालिकाओं में आरक्षण से संबंधित होगा। किससे संबंधित होगा? आरक्षण से संबंधित होगा। क्वेश्चन नंबर तीन की बात कर लेता हूं। एक लिखा है अनुच्छेद, अनुच्छेद की अगर मैं बात करूं अनुच्छेद तीन सौ पचास बी, तीन सौ पचास बी या तीन सौ पचास खा, ये है अल्पसंख्यक। यहां पर मैं बता देता हूं आपको अल्पसंख्यक वर्गों के, अल्पसंख्यक वर्गों के लिए के लिए विशेष अधिकारी, विशेष अधिकारी होगा, विशेष अधिकारी होगा, special officer for minorities. Next question है, एक एक क्वेश्चन पूछा था यहां पर चौथा, फिलिंगो फिलिंगो फेस्टिवल कहां मनाया जाता है? तो आप कहेंगे फिलिंगो फेस्टिवल की अगर बात होगी तो आप कहेंगे सर ये फेस्टिवल आंध्र प्रदेश में मनाया जाता है। कहां पर? आंध्र प्रदेश में इसको मनाते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है फाइव की तरफ मैं चलता हूं। क्वेश्चन नंबर फाइव है, क्वेश्चन नंबर फाइव कहता है एक हर्यक वंश से क्वेश्चन था, अभी नहीं बताया बच्चे ने क्या क्वेश्चन था। एक हर्यक वंश से क्वेश्चन आया था, बच्चा कंफर्म नहीं कर पाया। अब एक क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन है बेटा यहाँ पर छठा, निन्यानवा संविधान संशोधन, निन्यानवा संविधान संशोधन से क्वेश्चन पूछा था, संशोधन। एक क्वेश्चन है निन्यानवा संविधान संशोधन जो कि दो हज़ार पंद्रह में होता है और ये किससे संबंधित है? ये राष्ट्रीय न्यायिक, राष्ट्रीय न्यायिक।
न्यायिक नियुक्ति आयोग से संबंधित होगा। किससे? अगर ये क्वेश्चन आया है तो इसका आंसर ये होगा, नहीं आया है तो आप लोग देख लीजिए, आप लोग बताइए क्या ये क्वेश्चन आया था। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन नियुक्ति आयोग, इसका सही आंसर होगा आयोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, बयालीसवें संविधान संशोधन को किस नाम से जानते हैं? बयालीसवां संविधान संशोधन, बयालीसवां संविधान संशोधन, तो बयालीसवां संविधान संशोधन जो कि 1976 में होता है, इसे मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कहते हैं या इसे लघु संविधान कहते हैं। क्या कहते हैं? लघु संविधान कहते हैं। ठीक है जी, क्या कहेंगे? लघु संविधान कहते हैं, मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कहते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ चलते हैं। अच्छा, यहाँ पर एक, एक ये, दो ये, तीन ये, चार, कहीं मैंने गलत तो नहीं कर दी सीरीज? ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवन हो जाता है। क्वेश्चन नंबर आठ की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ कि 2022 में संगीत नाट्य अकेडमी पुरस्कार पूछा था। चलिए चलिए बहुत बढ़िया। अगर ये हम बात कर लेते हैं, यहाँ पर ये आप लोगों के द्वारा हमें दिए गए हैं और बच्चों ने ये कंफर्म भी किए हैं, बच्चों ने कंफर्म किए हैं। एक क्वेश्चन था 2022 में, 2022 में संगीत नाट्य, एक क्वेश्चन है यहाँ पर, संगीत नाट्य अकादमी पुरस्कार, अकादमी पुरस्कार। तो बेटा ये बहुत सारी चीज़ों में संगीत में दिया है, वाद्य यंत्र में दिया है, इस प्रकार का एक क्वेश्चन भी पूछा था, एक क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट की तरफ चलते हैं, आगे हम लोग चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एट था हमारा, क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ चलेंगे। क्वेश्चन नंबर नाइन क्या है? नाइन, क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाता है आपका, नर्तकी नटराजन का संबंध किस नृत्य से होगा? नृत्य की अगर बात यहाँ पर है कि भैया नर्तकी नटराजन, नटराजन का संबंध, तो इनका संबंध पूछा है, इनका संबंध किससे है? भरतनाट्यम से। किससे? भरतनाट्यम से। तो आप कहेंगे सर भरतनाट्यम से इनका संबंध हो जाएगा। क्वेश्चन था एक, दसवां प्रश्न है, जीरो से लेकर छह वर्ष की आयु, जीरो से छह वर्ष की आयु या छह वर्ष की जनसंख्या, जनसंख्या पूछी है, अब लिंगानुपात पूछा या जनसंख्या पूछी है, जनसंख्या सबसे ज्यादा कहां पर है? सबसे ज्यादा कहां पर है? ज्यादा तो आप कहेंगे ज्यादा है यूपी में। अगर लिंगानुपात पूछा जाएगा तब कहेंगे अरुणाचल में।
चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, लाजवाब। हम लोग बात करते हैं कि सर क्वेश्चन नंबर 11 है, क्वेश्चन नंबर 11 की तरफ आते हैं। क्वेश्चन नंबर 11 क्या कहता है? क्वेश्चन नंबर 11 में लिखा है कि एलिजाबेथ द्वारा, किसके द्वारा? एलिजा, एलिजाबेथ बेथ द्वारा 2022 अवार्ड, 2022 अवार्ड के लिए, के लिए किसे बुलाया था? किसे बुलाया? तो आप कहेंगे सर किसको बुलाया था? तो वो होंगे भैया अजय पीरामल। कौन? अजय पीरामल। ठीक है, अजय पीरामल आपके ऑप्शन में रहा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुंग वंश से क्वेश्चन पूछा था। अब क्या क्वेश्चन पूछा था बच्चा इसको कंफर्म नहीं कर पाया कि सर शुंग वंश से क्वेश्चन था, बस ये बताया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आगे हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 13 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 13 है, सिकंदर के आक्रमण के बाद, यहां है सिकंदर के आक्रमण के बाद, के आक्रमण के बाद बाद किस वंश का शासन था? किस वंश ने शासन किया? ऐसे क्वेश्चन था, किस वंश ने शासन किया, वंश ने शासन किया। तो आप कहेंगे सर किसने? मौर्य वंश ने शासन किया था, चंद्रगुप्त मौर्य ने बेटा मौर्य वंश की स्थापना कर दी थी। यहां पर क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर 14 है, पैरा ओलंपिक क्वेश्चन है भैया। पैरा ओलंपिक की अगर मैं बात करूं कि सर पैरा ओलंपिक की, की प्रथम मेजबानी, प्रथम मेजबानी पूछिए, मेजबानी बेटा, तो मेजबानी 1960 में होती है रोम में। कहां पर? रोम में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के स्क्रीन पर है, एक क्वेश्चन है। अच्छा, एक क्वेश्चन आया था, पंकज दास बता रहे हैं बहुत सारे बच्चे, बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं सर पंकज चरण दास। अगर पंकज चरण दास है तो वो शास्त्रीय नृत्य से संबंधित होंगे, ओडिसी से। अगर पंकज उदास हैं, पंकज उदास हैं तो वो बेटा गजल गायक हैं। अब आप लोग बताओ क्या आया था क्वेश्चन, आप लोग बताओ कि क्या क्वेश्चन था, पंकज दास आया, पंकज उदास आया था या पंकज चरण दास आया था? बताइए जल्दी से क्या क्वेश्चन था। हाँ जी बताइए। पंकज दास पूछा था। अगर पंकज दास पूछा है, पंकज दास पूछा है तो ये बेटा पंकज उदास, सॉरी पंकज उदास तो गजल गायक हैं, पार्श्व गायक हैं, गजल यहां कह सकते हैं ये गजल गायक हैं, गजल गायक हो जाएंगे, गजल गायक। अगर ये नहीं आया है तो आया होगा बेटा ये जो बच्चों ने बताया है पंकज चरण दास, पंकज चरण दास अगर पूछा होगा तो ये ओडिसी से नृत्य, ओडिसी नृत्य से संबंधित है। किससे? ओडिसी नृत्य से संबंधित है, ओडिसी नृत्य से संबंधित होंगे। किससे? ओडिसी नृत्य से संबंधित होंगे, जो भी इसमें आया होगा तो आप यहां पर बात करना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है भैया क्वेश्चन नंबर 16। क्वेश्चन नंबर 16 की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 16 है कि यहां पर हमने लिख लिया, एक क्वेश्चन था जाकिर हुसैन से संबंधित। किससे संबंधित था? क्वेश्चन नंबर यहां पर हम लिख रहे हैं जाकिर हुसैन से संबंधित था। जाकिर हुसैन का संबंध किससे है? जाकिर हुसैन का संबंध किससे है? तो आप कहेंगे सर ये तबला वादक है। कौन है ये? तबला वादक। तो आप कहेंगे सर ये कौन है? तबला वादक। ठीक है जी, कौन है ये? तबला वादक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 17 की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 17, एक क्वेश्चन था भैया, यहाँ पर एक क्वेश्चन है, अंतिम बार अंतिम बार कोल्ड हॉकी हॉकी टीम की अगर मैं बात करूं, यहां पर कौन सा क्वेश्चन था? क्वेश्चन नंबर हमारा ये हो जाता है 11 12 13 14 15 16 17 की अगर मैं बात करूं तो एक क्वेश्चन है यहां पर कि भैया अंतिम बार गोल्ड हॉकी टीम, इससे संबंधित कुछ क्वेश्चन था जो मॉस्को में हुआ था। शीतकालीन उत्सव, यहां हम बात करेंगे शीतकालीन उत्सव, शीतकालीन उत्सव, शीतकालीन उत्सव बेटा इससे संबंधित एक प्रश्न था जो कि राजस्थान में मनाया जाता है। कहां पर? राजस्थान में मनाया जाता है, राजस्थान के माउंट आबू में। कहां पर? माउंट आबू में मनाया जाता है। ठीक है भैया, माउंट आबू में इससे संबंधित एक प्रश्न था। चलिए नेक्स्ट है, चलिए बहुत बढ़िया, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राई उत्सव कहाँ मनाया जाता है? कुछ इस प्रकार का बच्चों ने बताया, ये हम अपनी तरफ से नहीं बताते हैं, हम अपने तरफ से नहीं बताते हैं। राई उत्सव है जो बच्चे हमें बता देते हैं या जो उनको याद रह जाता है, तो ये तो यूपी में ही मनाया जाता है। नेक्स्ट है सुप्रीम कोर्ट में जजों की संख्या, 19वां प्रश्न होगा, सुप्रीम कोर्ट में 2019 के अनुसार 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 जजों की संख्या पूछी है, केवल मुख्य न्यायाधीश नहीं पूछा, जजों की संख्या। तो आप कहेंगे सर जजों की संख्या पूछी है तो 33 प्लस वन, अगर बेटा मुख्य न्यायाधीश होगा तो 1 ऐड कर दिया होगा, वरना 33 है। नेक्स्ट है अनुच्छेद 25, अनुच्छेद 25 किससे संबंधित है जी? अनुच्छेद 25 है अंतःकरण की स्वतंत्रता। अनुच्छेद 25 किससे संबंधित है? अंतःकरण से, आप कह सकते हैं अंतःकरण से धर्म की आज़ादी, धर्म की आज़ादी, किसी भी धर्म को मानने की आज़ादी। देखिए बहुत शानदार तरीके से आपने पॉलिटी तो सारे सब्जेक्ट आपने करने लायक हैं। यहाँ पर नेक्स्ट है भैया, ये आपने कर लिया। आगे हम बात करते हैं, क्वेश्चन था, एक क्वेश्चन था छब्बीसवां क्वेश्चन है भैया यहाँ पर। छब्बीसवें क्वेश्चन की मैं बात करूं, बक्सर के युद्ध में अगर मैं बात करूं, बक्सर के युद्ध में दक्षिण पूर्व से संबंधित कोई क्वेश्चन था। बक्सर के युद्ध में दक्षिण पूर्व का नेतृत्व, पूर्व का नेतृत्व से लेकर क्वेश्चन था, बच्चा नहीं बता पाया क्या इसमें था। ठीक है, एक क्वेश्चन था अनुच्छेद अड़तीस, अनुच्छेद ओहो उन्नीस के बाद यहाँ बीस होगा, यहाँ इक्कीस होगा। क्वेश्चन नंबर बाईस, क्वेश्चन नंबर बाईस है अनुच्छेद अड़तीस। अनुच्छेद अड़तीस के क्या कहता है? राज्य को कल्याणकारी बनाने के लिए कदम उठाने होंगे। राज्य को कल्याणकारी बनाने की बात करता है, कल्याणकारी बनाने की बात करता है, कल्याणकारी बनाने की बात करता है। ठीक है जी, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर बाईस पर आ जाते हैं हम लोग। बाईस हमने कर लिया, तेईसवें पे आ जाते हैं। ट्रेन टू पाकिस्तान के लेखक पूछे थे, ट्रेन टू पाकिस्तान के लेखक पूछे थे तो खुशवंत सिंह। कौन है? खुशवंत सिंह। खुशवंत सिंह हो जाएंगे भैया, कौन हो जाएंगे? खुशवंत सिंह हो जाएंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर चौबीस की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर तेईस हमने कर लिया। क्वेश्चन नंबर चौबीस ऐसे पूछा था, as against against odds. Sir ये किसकी पुस्तक है? ऑड्स। तो ये हो जाएगी किसकी बेटा? सानिया मिर्जा की। किसकी हो जाएगी ये? सानिया मिर्जा की पुस्तक हो जाएगी। चलिए भैया बहुत बढ़िया, शानदार क्वेश्चन है। नेक्स्ट है कीमोथेरेपी में किसका इस्तेमाल किया जाता है? इस प्रकार का भी एक क्वेश्चन था, कीमोथेरेपी, थेरेपी थेरेपी। तो इसमें क्वेश्चन था कीमोथेरेपी में किसका इस्तेमाल किया जाता है, किसका इस्तेमाल किया जाता है। वैसे तो कैंसर का इलाज होता है, लेकिन इसमें पूछा था इस्तेमाल किसका किया जाता है, तो ये कंफर्म नहीं कर रहा था बच्चा किसका इस्तेमाल किया जाता है। अच्छा, एक क्वेश्चन था हिंदू मंदिर में भगवान को जिस जगह पर स्थापित करते हैं उसे क्या कहते हैं? हिंदू मंदिर में, हिंदू मंदिर में भगवान को जिस स्थान पर, जिस स्थान पर स्थापित करते हैं, स्थापित करते हैं उसे क्या कहते हैं? तो गर्भगृह कहते हैं। उसको क्या कहते हैं? तो उसे गर्भगृह कहते हैं। ठीक है जी, क्या कहेंगे? गर्भगृह कहेंगे। नेक्स्ट है नॉर्मन बोरलॉग का संबंध किस देश से है? सत्ताईसवां क्वेश्चन है, हरित क्रांति के जनक थे डॉक्टर नॉर्मन बोरलॉग। बोरलॉग का संबंध पूछा था। संबंध मैक्सिको ऑप्शन में नहीं था तो केवल यूएसए होगा, ये यूएसए होगा। मैक्सिको में बेटा इन्होंने काम किया था लेकिन मैक्सिको ऑप्शन में नहीं था तो हम कहेंगे यूएसए के थे ये। चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर are, question number 28 है। क्वेश्चन नंबर 28 है आर्टिकल 94, आर्टिकल 94 यहाँ पर क्या होगा? अनुच्छेद 94 की अगर मैं बात करूं तो आप कहेंगे सर लोकसभा अध्यक्ष, लोकसभा अध्यक्ष एवं उपाध्यक्ष को हटाना उसकी रिक्ति, उपाध्यक्ष की रिक्ति, रिक्त स्थान होगा उसको हटाने से संबंधित व्यवस्था होगी, ऑप्शन के अकॉर्डिंग करना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 29 है, एक भाग पूछा था, भाग 6 किससे संबंधित है? तो ये राज्यों से संबंधित होगा, इसे राज्यों से संबंधित है, ये राज्यों से संबंधित होगा। ठीक है, इसका राज्यों से संबंध होगा। चलिए आगे बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 30 है, लिखा है द्विनाम, द्विनामकरण पद्धति के जनक कौन हैं? द्विनामकरण पद्धति के जनक कौन होंगे? लीनियस होंगे। पद्धति के जनक कौन है? जनक, तो आप कहेंगे सर पद्धति के जनक है लीनियस। कौन होंगे? लीनियस। ठीक है जी। चलिए एक क्वेश्चन और हम लोग बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 31। 31 कहता है देश की राष्ट्रीय आय से क्वेश्चन था। अब क्या क्वेश्चन था बच्चा, इसको भी कंफर्म नहीं कर पाया। देश की राष्ट्रीय आय से क्वेश्चन था, राष्ट्रीय आय से क्वेश्चन आया था। ठीक है जी। नेक्स्ट है, यहाँ पर है एक क्वेश्चन और था पॉलिटी से ही, अनुच्छेद 25 को, अनुच्छेद 25 को कौन सा अनुच्छेद, कौन सा अनुच्छेद, कौन सा अनुच्छेद और ज्यादा मजबूत करता है, और ज्यादा मजबूत करता है, क्या करता है जी? मजबूत करता है। तो आप कहेंगे सर 26, अनुच्छेद 26 और ज्यादा मजबूत करता है। अलाउद्दीन खिलजी ने दक्षिण अभियान के लिए किसको भेजा था?
अलाउद्दीन, करने लायक क्वेश्चन है, अलाउद्दीन खिलजी। तो आप कहेंगे सर अलाउद्दीन खिलजी ने दक्षिण अभियान के लिए, दक्षिण अभियान के लिए किसको भेजा था? अभियान के लिए तो आप कहेंगे सर मलिक काफूर को भेजा था। किसको? मलिक काफूर को भेजा था। तो ये भी आप लोग याद रखना कि सर मलिक काफूर को भेजा था। और सांद्रता से संबंधित एक प्रश्न था यहाँ पर, क्वेश्चन नंबर चौंतीस है। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है कि सर सांद्रता से एक क्वेश्चन था, सांद्रता से संबंधित, सांद्रता से संबंधित एक क्वेश्चन था, सांद्रता से संबंधित एक क्वेश्चन था कि 450 ग्राम जल में 50 ग्राम शर्करा, ऐसे करके कुछ था, शर्करा मिलाने से क्या होता है, इस प्रकार का एक क्वेश्चन रहा था। ठीक है जी, चलिए आगे बात करते हैं। प्रथम आईसीएस अधिकारी पूछे थे, कौन पूछे थे? प्रथम आईसीएस अधिकारी पूछे थे। भैया प्रथम आईसीएस परीक्षा किसने पास की थी? प्रथम, प्रथम आईसीएस, तो आप कहेंगे सर सत्येंद्र नाथ टैगोर थे। कौन थे? सत्येंद्र नाथ टैगोर। आप कहेंगे सर सत्येंद्र नाथ टैगोर। ठीक है जी, सत्येंद्र नाथ टैगोर इसका सही आंसर होगा। अच्छा, एक क्वेश्चन और है, थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना कहाँ होती है? थियोसोफिकल फिकल सोसाइटी, सोसाइटी की स्थापना, स्थापना कहाँ हुई थी? तो आप कहेंगे सर 1875 में होती है अमेरिका में, और अमेरिका के न्यूयॉर्क में। कहाँ पर? अमेरिका के न्यूयॉर्क में हो जाती है। देश पूछा था तो आप कहेंगे America, theosophical society. Next question है भैया, एक अगला प्रश्न है आप लोगों के स्क्रीन पर, अड़तीसवां क्वेश्चन हो जाएगा, यहाँ पर छत्तीस हो गए जी, सैंतीसवां प्रश्न होगा, सैंतीसवां प्रश्न होगा आईएसएसएफ 2022 में, 2022 से संबंधित पूछा था कि भाई पदक थे क्या थे, ये भी नहीं बताया बच्चे ने। 38 क्वेश्चन की बात करते हैं। ड्रिप सिंचाई, ड्रिप सिंचाई की अगर मैं बात करूं, ड्रिप सिंचाई किस राज्य में की जाती है? किस राज्य में की जाती है? राज्य में तो मेघालय में की जाती है। किस में? मेघालय में की जाती है। ये बेटा आपके थे, तो मैं मान के चल रहा हूं कि आप लोग इसमें जो है अच्छा स्कोर करके आ रहे होंगे 35 से 38 के बीच में। आज का जीएस अच्छा है, आप लोगों ने किया होगा, किया होगा इसका सही आंसर। चलिए, तो आप लोग ऐसे ही पढ़ते रहें, गजब आप लोग करके आए होंगे आशा है, और आप लोग छोड़कर तो नहीं आएंगे ऐसी मेरी उम्मीद भी है। चलिए तो फिर मिलते हैं आप लोगों से, अपना अच्छे से एग्जाम देकर आए। सभी को ऑल the best. जय हिंद, जय भारत।